You are watching JK News.
नमस्कार, मैं हूं आपका मेजबान शमी बाली और जैसा कि आपको पता है कि लोकसभा के चुनाव अंतिम चरण पे पहुंच चुके हैं और जैसे ही अनंतनाग रजौरी पुंछ जो सीट है उसके जो वोटिंग है वो 25 मई को होनी है, जहां बड़े बड़े राजनीतिक दल अपना प्रचार कर रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें एक नौजवान युवा चेहरा जो कि रजौरी के रहने वाले हैं, वो भी इन चुनावों में उभर कर सामने आए हैं, जिनका नाम है सुशील शर्मा उर्फ सुशील बजरंगी के नाम से अब ज्यादा उनको जाना जाता है। आज वो हमारे बीच है, उनसे बात करते हैं, उनका विजन क्या है, क्या विजन लेकर वो इन चुनावों में उतरे हैं और इन्हीं इतनी बड़ी पार्टियों के साथ वो टक्कर ले हैं, उन्हीं से सीधा बात करते हैं। सर, आपका स्वागत है और आप ये बताएं कि इन चुनावों में आप क्या विजन लेकर उतरे हैं?
देखिए बाली साहब, आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, आप हमारे पास आए हैं, हमारी जो बात है वो लोगों तक पहुँचाने के लिए। आपने जो मेरा विज़न पूछा है, मेरा विज़न जो है वो सीधे स्पष्ट है कि राजौरी पुंछ की जो जनता है हमेशा इसको दबा कुचला गया है। आप देख सकते हैं कि राजौरी पुंछ की हम बात करें तो यहाँ पे हमारी जो डेवलपमेंट है वो बिल्कुल ज़ीरो है। जितने भी नेता आए हैं उन्होंने लोगों को गुमराह किया है, वोट लिया है, लोगों का यूज़ किया है, उसके बाद वो गायब हो गए, मिले नहीं। आप देख सकते हैं कि पाँच साल में जो भी लोग आते हैं, अगर हम भारतीय जनता पार्टी की बात करेंगे तो हमेशा भारतीय जनता पार्टी ने मोदी जी के नाम पे वोट लिया है। जो उनके जो वर्कर हैं नीचे, हमेशा उन्होंने बोला है कि मोदी जी ने ये किया, मोदी जी ने, अगर मोदी जी ने कार्य किए हैं तो आप भी बताओ ना, आप भी तो इस क्षेत्र के एमपी रहे हैं, अगर यहाँ पे एमएलए रहे हैं तो आप लोगों ने लोगों के लिए क्या कार्य किए हैं?
जैसा कि आपने बीजेपी की बात की तो हम पहले बीजेपी की ही बात कर लेते हैं। आपको क्या लगता है बीजेपी ने अपना जो कैंडिडेट क्यों नहीं उतारा है यहाँ पर? क्या उनकी उतनी पकड़ नहीं है या उन्होंने डेवलपमेंट नहीं की या उनके पास ऐसे लोग नहीं हैं कि जो चुनाव लड़ सके?
देखिए, ये तो जो ऊपर की रणनीति है इसके बारे में मुझे पता नहीं कि ऊपर क्या रणनीति है, लेकिन मैं इतना अपने से एक गैस लगा के या ऐसे बात कर सकता हूं कि इन्होंने जो भी किया वो गलत किया। हमारे लोग जो हैं वो बड़ा रोष प्रकट कर रहे हैं, उनके दिल में एक बहुत सारी एक इच्छाएं थी कि क्योंकि आज तक मैं भी भारतीय जनता पार्टी को वोट देता आया हूं, हम भी उसी को देते आए हैं, लेकिन इस बार इन्होंने अगर अपना कैंडिडेट नहीं उतारा, हमारे लोगों के साथ जो है वो नाइंसाफी की है और हमारे लोगों को इन्होंने लवारिस घोषित करके अलग फेंक दिया। और अब ये लोगों को बोलते हैं, गुमराह कर रहे हैं कि आप तीसरे बंदे को वोट कास्ट करो। क्यों भाई, आपका कमल का फूल क्या यहाँ खिलने के लिए राजी नहीं है? क्या आपके पास ऐसा व्यक्ति नहीं है कि आप जो फील्ड पे उतार सकें? ऐसा क्यों? क्योंकि वो जो जिस व्यक्ति की बात कर रहे हैं कि इसका समर्थन करो, वो व्यक्ति जब पीडीपी की सरकार थी तो तब वो पीडीपी का एजुकेशन मिनिस्टर था, तब वो भारतीय जनता पार्टी को गालियां देता था, तब वो नरेंद्र मोदी जी को गाली देता था, और आज उस व्यक्ति को आप समर्थन की बात करें, क्यों? वो बिजनेसमैन है, उसकी जो है वो क्या पता, हो सकता है कि हमारे नेताओं के साथ उसकी पार्टनरशिप हो बिजनेस में। ये हमारी जो अवाम है, जो दबे कुचले लोग हैं, उनको गुमराह किया जा रहा है। ये लोगों ने सोचना है कि हम हमने कहाँ वोट देना और कहाँ नहीं देना, किसी की बातों पे आना है कि नहीं आना।
सुशील जी, एक तरफ पीडीपी, एक तरफ नेशनल कॉन्फ्रेंस, बीजेपी अपनी पार्टी की सपोर्ट कर रही है, तो उसमें सुशील कुमार बजरंगी अपने आप को कहाँ स्टैंड कर रहे हैं?
देखिए जी, ये पार्टियां पुल्टियां लोगों ने सब देख ली, इन्होंने कितने काम किए और कितने नहीं किए। अगर हम पीडीपी की बात करें तो हमेशा पीडीपी की जो महबूबा मुफ्ती है, उसने हमेशा रजौरी पुंछ और जम्मू वाले लोगों को हमेशा गाली देती आई है और हमेशा तिरंगे झंडे के खिलाफ बोलती आई है। और रिसेंटली इनकी बेटी ने एक स्टेटमेंट दी कि इंडियन आर्मी के ऊपर, क्या ऐसे लोगों को वोट देना अच्छी बात है? ये क्या देशभक्त लोग हैं? जब इनकी सरकारें रही हैं, इन्होंने क्या किया है? सिर्फ और सिर्फ लोगों के हाथों में पत्थर दिए हैं, पत्थरबाजी करवाई है, गोलियां दी हैं। लेकिन ऐसे लोगों को अगर आप वोट कास्ट करोगे तो सोच लो कि जनता कहाँ डिजर्व करेगी। ये कार्य करने वाले लोग नहीं है, ये देश को तोड़ने वाले लोग हैं। इसलिए ये डिसाइड जो है वो जनता ने करना है, किसको वोट देना है और किसको नहीं देना।
और क्या रहा कि इस बार किसी भी पार्टी ने रजौरी पुंछ का कोई भी चेहरा जो चुनाव में नहीं उतारा, सिर्फ सभी कश्मीर के हैं?
देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला है कि इनका पता नहीं क्या है कि अगर उसका समर्थन कर रहे हैं बुखारी का, और बुखारी बिजनेस माइंड आदमी है और बिजनेसमैन आदमी है, तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन कोई पार्टनरशिप है क्या है, इसलिए इन्होंने नहीं उतारा। मुझे इस चीज़ों का कोई लेना देना नहीं, लेकिन मैं अपने रजौरी पुंछ के लिए
मेरा ये नहीं कि उन्होंने नहीं उतारा तो आप उसका जवाब दीजिए। मेरा ये कहने का मतलब, क्या हमारे रजौरी पुंछ में कोई ऐसा काबिल नेता नहीं था जो इन पार्टियों ने नहीं उतारा?
मुझे बताओ ना, आपको मिल रहा कोई काबिल नेता? हमें तो कोई नहीं दिख रहा। इसलिए तो मैं उतरा हूँ मैदान में। क्यों उतरा हूँ? कि मेरे रजौरी पुंछ की जनता वो दबी कुचली है, वो हमेशा रोती चिल्लाती आई है कि हम हमारी कोई बात सुनने वाला हो, हमारे कोई कार्य करने वाला हो। लेकिन इन लोगों ने हमेशा उनकी कोई बात नहीं सुनी, उनका कोई कार्य नहीं किया। इसलिए तो मैं मैदान में उतरा हूं। और क्यों उतरा हूं? अपने लोगों के लिए उतरा हूं। लोगों ने मुझे उतारा है कि सुशील जी, आप हमारे कार्य करते आए हैं, आप प्लीज ग्राउंड में उतरे। इसलिए तो मैं ग्राउंड में उतरा हूं लोगों के काम करने के लिए। इनके पास तो कोई चेहरा नहीं है, इन्होंने क्या करना है? जो चेहरे हैं भी हैं, उन्होंने कौन से कार्य किए हैं? यहाँ मैं पुंछ की एक पावन धरती में बैठा हूं, जो एक ऋषि मुनि की धरती है। मैं यहाँ पे इस धरती से ये ऐलान करता हूं अपने पुंछ के लोगों के लिए कि अगर वो मुझे विजय बनाएंगे, विजय प्राप्त करवाएंगे, तो मैं अपने पुंछ के लोगों के लिए हमेशा खड़ा हूं और उनके लिए जान देने के लिए मैं तैयार हूं।
डेवलपमेंट की बात करें तो किस तरीके का विजन लेकर आप आए हैं कि इस तरीके की डेवलपमेंट करेंगे जिससे ये इन लोगों को फायदा मिले?
देखिए, पुंछ में जो यहाँ पे कुछ लोग जो हैं, जब बीमार होते हैं, जब कुछ ऐसी बात होती है, जहाँ से रेफर उनको सीधे जम्मू किया जाता है या रजौरी। क्यों यहाँ पुंछ के लोगों के लिए मेडिकल कॉलेज नहीं हो सकता?
क्यों? क्या पुंछ के लोगों के लिए गायनी का हॉस्पिटल नहीं हो सकता? क्या पुंछ के लोगों के लिए एयरपोर्ट यहाँ पे जो डिफंक पड़ा हुआ कब से, क्या ये नहीं चल सकता? क्या पुंछ के लोगों के लिए यहाँ पे जितना पेरीफेरी है पुंछ की, क्या यहाँ टूरिज्म जो है वो डिफंक पड़ा हुआ, क्या टूरिज्म डेवलप नहीं हो सकता? क्यों पुंछ के लोगों, क्या इनको अलग किया गया है? क्या इनको आप देश से बाहर समझ रहे हैं? मैं इसलिए कह रहा हूं कि पुंछ के लोगों के साथ भी बड़ी नाइंसाफी हमेशा होती आई है, हमेशा इन लोगों को पीछे किया गया है। और मैं ये कहना चाहता हूं कि पुंछ के बच्चे जो हैं वो इंटेलिजेंट बच्चे हैं, अगर उनको अच्छे रास्ते पे लगाया जाए, अच्छा स्कोप दिया जाए, अच्छे एजुकेशन दी जाए, अच्छे यहाँ यूनिवर्सिटी दी जाए, तो क्या पुंछ के बच्चे आईएएस, केएएस या आईपीएस नहीं बन सकते? सब कुछ हो सकता है। क्यों नहीं किया जा रहा? क्यों पुंछ को इग्नोर किया जा रहा है? तो इसलिए मैं पुंछ में बैठा हूं, मेरा लोग समर्थन करेंगे और मैं यहाँ पे बैठ के ये प्रण करता हूं कि अपने पुंछ के लोगों के लिए हमेशा काम करूंगा और करता रहूंगा।
क्या इस बार पहाड़ी वोट फैक्टर बन सकता है?
देखिए, पहाड़ी का एक ये जयघोष लगा रहे हैं, पहाड़ी पहाड़ी कर रहे हैं। यार, सभी पहाड़ी, रजौरी पुंछ में जितने लोग हैं वो सभी पहाड़ी हैं। क्या हम पहाड़ी नहीं है? अगर मैं खड़ा हूं, मैं पहाड़ी नहीं हूं, क्या मतलब कि वो ज्यादा पहाड़ी हैं? तो इसलिए जो पहाड़ी को नाम लेके लोगों को गुमराह किया जा रहा है, तो लोगों को समझना है। मैं बार बार यही बात बोल रहा हूँ, बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि लोगों को समझना है कि क्या गलत है, क्या सही है। और लोगों को पता है, लोग अवेयर हैं, सोशल मीडिया का जमाना है, लोगों को पता है कि हमने अपना वोट कहाँ कास्ट करना है।
लास्ट में सुशील बजरंगी का क्या मैसेज है?
मैसेज मेरा यही रहेगा, खासकर पुंछ की आवाम से, क्योंकि मैं पुंछ में इस टाइम खड़ा हूँ, पुंछ में बैठा हूँ, यहाँ पुंछ के लिए हमेशा खड़ा रहूंगा कि पुंछ के लोगों से मेरी विनती यह है कि पुंछ के लोगों को हमेशा इग्नोर किया गया है, हमेशा इनको, इनकी टांगें खींची गई हैं। तो लोगों से मेरी यही विनती है कि वो मुझे आशीर्वाद दें, मुझे अपना प्यार दें। मेरा निशान निशान चिन्ह जो है वो गैस सिलेंडर है, पंद्रह नंबर सीरियल नंबर है, उस पर वो वोट कास्ट करें ताकि मैं उस जगह पहुंच के आप लोगों के कार्य कर सकूं, क्योंकि मैं बातें नहीं करता। भारत माता की जय, जय श्री राम।